नमस्कार, मैं Amarendra Tiwari all time public India पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, 16 जनवरी 2021 को पंचायतों में उपस्थित जो त्रिस्तरीय व्यवस्था होती है पंचायतों की, उसका कार्यकाल खत्म हो गया था। अब पंचायत चुनाव कब होंगे, इसको लेकर तमाम तरीके की बातचीत जो है हो रही थी। बहुत सारे कंफ्यूजन्स, बहुत सारी बातें। विधानसभा के अंदर लंबोदर महतो ने जब ये सवाल उठाया कि पंचायत चुनाव जो हैं वो कब होंगे, इसको लेकर जो है आलमगीर आलम साहब ने जवाब दिया। उन्होंने कहा कि पंचायत चुनाव से संबंधित जो भी चीज़ें हैं, मतदाता सूची से लेकर हर चीज़ वो देखी जा रही है। मई जून तक इसे कंप्लीट कर लिया जाएगा और कहीं ना कहीं विधानसभा के अंदर इस प्रश्न को ध्यानाकर्षण के माध्यम से उठाया गया था, क्योंकि मैंने आपको बताया चूंकि चुनाव जो है वो दिसंबर में ही हो जाने थे, लेकिन आप जानते हैं कि कोरोना काल में किस तरीके से चीजें अव्यवस्थित नजर आई और खास करके पंचायत चुनाव को लेकर जो है कहीं ना कहीं संशय की स्थिति शुरुआती तौर पे थी। सवाल यह उठता है कि जो गांव की सरकार होती है, गांवों तक जो एक तरीके से चूंकि मुख्यमंत्री से मिलना सबके लिए, मैं एक एग्जाम्पल के तहत आपको बता रहा हूं, लेकिन चूंकि गांव से जुड़े हुए मुखिया, वार्ड वार्ड सदस्य और बाकी लोगों से आप मिल सकते हैं, उनकी अपनी समस्याएं जो है वो बता सकते हैं। इसीलिए त्रिस्तरीय पंचायत व्यवस्था का सही तरीके से क्रियान्वयन होना बहुत जरूरी है। और इलेक्शन जो है, इलेक्शंस के लिए लोग इंतजार भी कर रहे हैं, कई युवा चाहते हैं वो अपने भाग्य को आजमाएं, तो उनके लिए एक बड़ी खुशखबरी में मैं दे दूं, जून के बाद पंचायत चुनाव कभी भी हो सकते हैं। और सरकार ने यह कह दिया अपनी तरीके से कि राज्य निर्वाचन आयोग से उसके उसके पत्राचार की भी बात कही है और साथ में उसकी प्रति उपलब्ध कराने को भी कहा गया है आलमगीर आलम साहब की तरफ से। और यह भी बताया गया कि पंचायत चुनाव इसी वर्ष होंगे, यानी एक तरीके से चूंकि महागठबंधन जो कि झारखंड में अभी सत्ता पक्ष में है, इस पर बीजेपी के तरफ से आरोप लगाया जा रहा था कि लोकतांत्रिक व्यवस्था को सही तरीके से यह सरकार जो है चलने देना नहीं चाहती है। पंचायत चुनाव में देरी को लेकर बीजेपी के तरफ से बार-बार सवाल उठाए जा रहे थे, आखिर पंचायत चुनाव में क्यों देरी की जा रही है। तो अब कहीं ना कहीं विधानसभा के अंदर जो है इस पे स्पष्टता रखी गई है। देखने वाली बात होगी कि इसका क्या ये पूरी तरीके से सच साबित होता है या फिर नहीं। फिलहाल के लिए इतना ही, लेते हैं आपसे इजाजत, फिर मिलेंगे नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।